नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही शानदार jumpsuit design share करने वाली हूँ जो मैंने धोती स्टाइल में बनाया है। उसकी आसान cutting और Stitching जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरा बुटीक कलेक्शन परचेज़ करने में इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारा WhatsApp group ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Dhoti style jumpsuit बनाने के लिए हमें साढ़े तीन मीटर कपड़ा चाहिए। अब सबसे पहले पूरे कपड़े को इस तरीके से खोल के इसे हम चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। चौड़ाई में फोल्ड करने के बाद अब यहाँ से इसमें हम टॉप पार्ट की जो लेंथ है उसके हिसाब से कपड़ा निकालेंगे। टॉप पार्ट की लेंथ यहाँ मैंने रखी है सोलह इंच, तो यहाँ सत्रह इंच लंबा हम कपड़ा कट करेंगे। एक इंच मैंने सिलाई का लिया है। अब इसमें से हमें टॉप पार्ट कट करना है। बंद वाली साइड से मेज़रमेंट करें। यहाँ शोल्डर है साढ़े सात इंच। आधा इंच ड्रॉप करने के बाद आर्म होल लेंथ हमें सेम साढ़े सात इंच पे मार्क करनी है। चेस्ट लाइन है थर्टी एट, उसका हम चौथा भाग करेंगे और सिलाई का एक्स्ट्रा लेंगे। वेस्ट लाइन है थर्टी टू, उसका भी हम चौथा भाग करेंगे और सिलाई का हम यहाँ भी एक्स्ट्रा लेंगे। अब इन दोनों मार्क्स को इस तरीके से मिला लें। यहाँ पर हम आर्म राउंड का शेप दे देंगे। गले की चौड़ाई रखनी है पौने तीन इंच। अब इसको सामने आधा इंच जो हमने ड्रॉप लिया था इस तरीके से मिला लें। वेस्ट लाइन पर हम एक इंच तक मार्क करके इस तरीके से हल्की सी गोलाई में cutting करेंगे। ये फ्रंट पैनल हमने कट किया है, बैक पैनल भी सेम cutting करनी है, सिर्फ आधा इंच आगे की तरफ सिलाई का एक्स्ट्रा लें क्योंकि हम बाद में यहाँ पर जिप लगाएंगे। अब गले की चौड़ाई पौने तीन इंच पे मार्क कर लें। बैक पैनल के लिए गले की लंबाई रहेगी डेढ़ इंच और फ्रंट पैनल के लिए गले की लंबाई लेनी है साढ़े चार इंच। इस तरीके से राउंड नेक का शेप देकर और मार्क कर लें। फ्रंट पैनल में हमें यहाँ आर्म राउंड पर एक इंच डीप इस तरीके से मार्किंग करनी है। अब इसकी cutting कर लें। स्लीव्स मैंने सिंपल कट कर ली है। इसकी लंबाई है सत्रह इंच और चौड़ाई मैंने ली है साढ़े नौ इंच। यहाँ से मैंने लूज़ रखा है क्योंकि यहाँ मुझे प्लेटेड स्लीव्स बनानी है। अब देखिए स्लीव्स में हम यहाँ पर इस तरीके से एक इंच तक डीप cutting कर लेंगे फ्रंट के लिए।
अब बाकी बचे हुए कपड़े को पूरा इस तरीके से लंबाई में फोल्ड कर लें। फोल्ड करने के बाद अब एक कोने को उठा के दूसरे सामने वाले कोने तक हमें इस तरीके से ट्रायंगल में फोल्ड करना है। अब इसको इस तरीके से घुमा दें। अब देखिए कपड़े का जो बिल्कुल सीधा साइड है वहाँ से हम धोती की लेंथ मेज़र करेंगे। यहाँ धोती की लेंथ है 36, उसमें हम एक इंच एक्स्ट्रा लेके 37 पे मार्क करेंगे। और यहाँ जो मोरी रखनी है वो हमें रखनी है साढ़े पाँच इंच, मगर उसे हम इस तरीके से स्लांट में मार्क करेंगे। अब इसकी cutting कर लें। मोरी कट हो चुकी है। अब यहाँ से हम क्रॉच की लेंथ मार्क करेंगे। यहाँ क्रॉच की लेंथ है थर्टीन इंचेस। अब इसे अंदर की तरफ इस तरीके से ढाई से तीन इंच पे मार्क करें और एल शेप में इस तरीके से क्रॉच का शेप दे दें। अब हम इसकी cutting कर लेंगे। अब देखिए क्रॉच के सामने वाली साइड यहाँ पे जो कॉर्नर है वहाँ हम इस तरीके से करीब सात इंच तक मार्क करेंगे। यहाँ हम बाद में टक्स बनाएंगे। इस तरीके से मार्क कर लें और यहाँ जो बंद है उस साइड को कट करके और अलग-अलग कर लें। स्लीव्स के लिए मैंने देखिए यहाँ पर प्लेट्स बना ली हैं। अब इसको स्टिच करने के लिए एक सीधी स्ट्रिप लें, स्लीव के नीचे की तरफ इसको रखकर यहाँ स्टिच करें। अब इसे हम बाहर की तरफ फोल्ड करके और इस तरीके से बाइंडिंग करेंगे और स्लीव्स को तैयार करेंगे। फ्रंट पैनल के लिए सेम साइज़ की स्ट्रिप लेके राउंड नेक को स्टिच कर लें। यहाँ पूरे में छोटे कट लगाकर इस स्ट्रिप को हमें पीछे की तरफ घुमाना है और फ्रंट नेक को तैयार करना है। अब बैक पैनल के नेक को भी हमें सेम इस तरीके से सेम साइज़ की स्ट्रिप्स कट करेंगे और यहाँ स्टिच कर लेंगे। नेक तैयार होने के बाद दोनों पैनल्स को आमने-सामने रखें और शोल्डर लाइन को स्टिच कर लें। शोल्डर लाइन स्टिच करने के बाद अब दोनों आर्म राउंड पर हम इस तरीके से स्लीव्स लगा लेंगे। स्लीव्स लगाने के बाद अब हम साइड्स को बंद करेंगे। जितना भी आपने सिलाई का अंदर एक्स्ट्रा रखा है उतना सिलाई में अंदर दबाएं और दोनों साइड्स बंद कर लें।
साइड्स बंद करने के बाद अब बैक पैनल में हम जिप बाद में लगाएंगे, उससे पहले हमें धोती को रेडी करना है। यहाँ हम जिप लगाएंगे। अब धोती रेडी करने के लिए सबसे पहले इस मोरी को तैयार करें। देखिए इसको आप खोलेंगे तो ये मोरी का शेप इस तरीके से वी शेप में आएगा। इसे स्टिच करने के लिए उरे पट्टी लें, इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करके और इस वी शेप पे स्टिच कर लें। स्टिच करने के बाद अब इस पूरी उरे पट्टी को पीछे की तरफ घुमा के और यहाँ स्टिच कर लें। मोरी तैयार करने के बाद दोनों क्रॉच लाइंस को आमने सामने रखकर और स्टिच करें। क्रॉच स्टिच करने के बाद यहाँ पर जो हमने सात इंच तक मार्क किया था वहाँ टक बनाएं और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लें। अब देखिए जो टॉप पार्ट का फ्रंट पैनल है उसके बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से मार्क करें और क्रॉच लाइन पर इसे सेट करें। अब यहाँ बिल्कुल सेंटर में करीब तीन इंच तक हमें बिल्कुल प्लेन लेना है। दोनों साइड क्रॉच के दोनों साइड हमें तीन तीन इंच छोड़कर इस तरीके से बिल्कुल सीधा स्टिच कर लें। तीन इंच तक स्टिच करने के बाद देखिए जो टॉप पार्ट का साइड वाला स्टिच है और धोती का जो हमने टक वाला स्टिच बनाया था ये दोनों आमने सामने आने चाहिए और बाकी जो धोती का एक्स्ट्रा कपड़ा है उसमें हम प्लेट्स बनाएंगे। देखिए ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसमें हमें प्लेट्स बनानी है और प्लेट्स भी हमें इस तरीके से बनानी है कि प्लेट्स का जो फेस है वो टक्स के सामने आना चाहिए। देखिए चार से पाँच जितनी भी प्लेट्स बनती हैं उतनी प्लेट्स बनाएं, मगर ये ध्यान रखना है कि धोती का जो टक्स वाला साइड है और टॉप पार्ट का जो साइड वाला स्टिच है वो दोनों एक जगह पर मिलने चाहिए। देखिए यहाँ तक हमारी प्लेट्स बन चुकी हैं। अब सामने वाली साइड भी हमें इस तरीके से प्लेट्स बनानी है। टक्स के दोनों तरफ जब आप प्लेट्स बना लेंगे तो वो प्लेट्स यू शेप में दिखनी चाहिए।
धोती के दोनों साइड हमें सेम इसी तरीके से प्लेट्स बनानी है और टॉप पार्ट के साथ इसे स्टिच कर लेना है। देखिए प्लेट्स कुछ इस तरीके से बनेंगी। ये दोनों जॉइंट्स एक जगह पर मिल रहे हैं, प्लेट्स आमने सामने हैं। दोनों साइड मैंने प्लेट्स तैयार कर ली हैं। अब हम मोरी को बंद करेंगे। यहाँ मोरी से करीब आधा इंच आप सिलाई में अंदर दबा दें और मोरी को बंद कर लें। एक साइड से लेकर दूसरे साइड तक दोनों मोरी को इस तरीके से स्टिच करके और बंद कर लें। अब हम ज़िप लगाएंगे। इनविजिबल ज़िप लगानी है इसके लिए। देखिए ये धोती को मैंने सीधा रखा है और इस ज़िप को हमें इस तरीके से सेट करके यहाँ हम पिन से फिक्स कर लेंगे तो हमें इसे स्टिच करने में आसानी होगी। और इस इनविजिबल ज़िप लगाने के लिए मशीन में हमें हाफ प्रेशर फुट का यूज़ करना है। देखिए एक साइड मैंने पिन लगा ली है, अब दूसरी साइड भी इसको इस तरीके से घुमा के और यहाँ पर पिन लगा दें। अब हम इसे स्टिच करेंगे। देखिए ये ज़िप को हमें पूरा इस तरीके से खोलना है और बिल्कुल किनारी पर हमें यहाँ स्टिच करनी है। यहाँ ज़िप के बिल्कुल एंड तक इस स्टिच को ले लें। अब यहाँ से हम इसे मशीन से निकालेंगे। अब हम दूसरी साइड से इस ज़िप को स्टिच करेंगे। इस साइड भी इस ज़िप को पूरा खोल के और बिल्कुल किनारी पर स्टिच करें।
ये इनविजिबल जिप हमारी लग चुकी है। देखिए इस वाले पोर्शन को अंदर की तरफ घुमा दें। यहाँ बाद में हम स्टिच करेंगे, पहले इस जिप को बंद कर लें। देखिए इस तरीके से हमें जिप लगानी है। अब जो ये खुला हुआ पोर्शन है इसे हम अंदर की तरफ से यहाँ पर स्टिच करेंगे। देखिए दोनों को जोड़ के यहाँ स्टिच कर लें। Dhoti style jumpsuit तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स देखिए पहना हुआ कितना स्मार्ट लुक दे रहा है। इसे आप इस तरीके से वेस्ट लाइन पर बेल्ट लगा के और भी डिसेंट लुक दे सकती हैं। फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you watching for this video.